हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, एक बाजार की धमाकेदार कंपनी है, लेकिन दोस्तों उसका एक प्रोडक्ट मार्केट में मेन प्रोडक्ट है जो उसको काफ़ी अच्छा खासा रेवेन्यू देता है। शायद दोस्तों वो मार्केट में बैन भी हो जाए, क्योंकि दोस्तों उसमें काफ़ी रिस्की चीज़ यहाँ पर देखने को मिल रही है। उससे दोस्तों काफ़ी खतरा भी देखने को मिल रहा है, जिसके कारण दोस्तों ये काफ़ी खतरनाक न्यूज़ आते देखने को मिल रही है, जिसके कारण Stock में गिरावट भी काफ़ी ज़्यादा आज की डेट में हुई है। ठीक है, तो सबसे पहले मार्केट को देखते हैं। तो मार्केट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि करीबन आधे परसेंट की गिरावट के साथ सत्रह हज़ार छः सौ छप्पन पर क्लोज हुआ है। मार्केट का प्रीवियस क्लोज था सत्रह हज़ार सात सौ तीस का, ओपन होता है सत्रह हज़ार आठ सौ आठ का, हाई लगाता है सत्रह हज़ार आठ सौ ग्यारह का और लो लगाता है सत्रह हज़ार छः सौ सैंतीस का। ठीक है, आप देखते हैं मार्केट अठारह हज़ार के लेवल तक कब तक जाता है, और जाता भी है दोस्तों तो वहाँ पर किस टाइप का वो मोमेंटम करता है। ठीक है, तो आगे मार्केट के रिलेटेड जैसा भी अपडेट आएगा हम डेफिनेटली आपको प्रोवाइड करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए अब चलते हैं दोस्तों और देखते हैं वो न्यूज़ कैसा आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं Stock में आज करीबन पौने तीन परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिल रही है और Stock पच्चीस सौ चार रुपये पर क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज था पच्चीस सौ तिहत्तर रुपये दस पैसे, गैप अप ओपनिंग लेता है पच्चीस सौ छियासी पे, सेम प्राइस का हाई लगाता है और लो लगाता है पच्चीस सौ रुपये के आसपास का। अब ये कंपनी का हमें मार्केट कैप देखने को मिलता है पाँच लाख अट्ठासी हज़ार करोड़ का, पी ई अर्निंग रेशियो भी बहुत अच्छा है, डिविडेंड यील्ड भी बहुत अच्छा देखने को मिलता है और यहीं पर बावन बिक का जो हाई है वो भी बहुत शानदार देखने को मिलता है। चार्ट पैटर्न आप देख सकते हैं, लास्ट एक महीने की अगर मैं बात करता हूँ, एक महीने में भी Stock करीबन छः परसेंट गिर चुका है। छः महीने की मैं बात करता हूँ, छः महीने में साढ़े सोलह परसेंट Stock भागा हुआ है। लास्ट एक साल की अगर मैं बात करता हूँ, एक साल में पौने तीन परसेंट की ही तेजी दिख रही है, लेकिन ओवरऑल का अगर मैं परफॉर्मेंस आपको दिखाता हूँ तो ये कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी देखने को मिलती है और बहुत ही अच्छी तरीके से ये अपने शेयर होल्डर को परफॉर्मेंस करके दे रही है। जब इस कंपनी का फंडामेंटल कंडीशन चेक करोगे वो भी बहुत इंटरेस्टिंग हमें देखने को मिलता है। तो हम कौन सी कंपनी की बात करें, हम बात करें दोस्तों हिंदुस्तान यूनिलीवर की। ये कंपनी दोस्तों एक एफ एम सी जी इंडस्ट्री से बिलोंग करती है। ठीक है, वहाँ पर लीडर देखने को मिलती है, क्योंकि जिस टाइप से कंपनी का मार्केट कैप है उसी प्रकार से दोस्तों कंपनी का बिजनेस भी फैला हुआ है। ठीक है, तो इसको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फ़ायदा मिलता है और इसके रिलेटेड एक काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों यहाँ पर न्यूज़ आ रही है। तो क्या न्यूज़ आ रही है वो देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं नव भारत की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लेके आया हूँ और ये आज ही का अपडेट हमें देखने को मिल रहा है। देखिए, cancer risk for dry shampoo, ठीक है, एक शैम्पू है जिसका नाम है डव, जिसको दोस्तों आप लोगों ने भी दोस्तों काफ़ी यूज़ किया होगा और अभी भी कर रहे होंगे। ठीक है, उसमें दोस्तों उसको यूज़ करने से कैंसर का यहाँ पर खतरा है। ठीक है, तो यूनिलीवर जो है, हिंदुस्तान यूनिलीवर, उसने दोस्तों वापस मंगाई है कई तरह के ड्रग शैम्पू, ठीक है, ड्राई शैम्पू सॉरी, जो वापस मंगाए हैं। ठीक है, उसका दोस्तों पहले जांच होगा यहाँ पर। ठीक है, और जांच होने के बाद तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि काफ़ी यहाँ पर रिस्की ये प्रोडक्ट अब देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों अगर कोई सी भी कंपनी का अगर ऐसा न्यूज़ आ जाता है, कोई सा भी प्रोडक्ट अगर ऐसा डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है, तो काफ़ी बेकार दोस्तों ये न्यूज़ हमें देखने को मिलती है और देखने को वैसे भी मिल रही है। अब अगर हम दोस्तों पूरी डिटेल में इस न्यूज़ को देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जानी मानी कंपनी यूनिलीवर के कई शैम्पू ब्रांड में कैंसर पैदा करने वाला केमिकल पाया गया है। कंपनी ने डव, उसके साथ आप बाकी के जो शैम्पूज़ के नाम है वो भी देख सकते हैं, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही है। अमेरिकी बाज़ार से वापस मंगाए हैं, ठीक है, वहाँ से वापस यहाँ पर मंगाए हैं, ठीक है। सी एन एस की एक रिपोर्ट के मुताबिक, ये जो रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों न्यूज़ निकल के आ रही है, जो एक बेंजियन, ठीक है, एक बेंजीन करके दोस्तों एक केमिकल रहता है, वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में दोस्तों इन शैम्पू में पाया जा रहा है, ठीक है। इस केमिकल के कैंसर हो सकता है, यहाँ पर ये बताया जा रहा है, ठीक है। America food and drugs administration, जिसे हम फेड बोलते हैं, ठीक है, फेड एफ डी ए ये बोलते हैं, ठीक है, के मुताबिक ये प्रोडक्ट अक्टूबर 2021 से पहले बनाए गए थे। वो पूरे देश में, पूरे देश में दोस्तों क्या किए गए थे, रिटेल को डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए थे। जैसे कि जितनी भी रिटेल कंपनियां, डी मार्ट हो गई या ये हो गई या नेस्ले हो गई, जितनी भी कंपनियां सबको डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए थे, ठीक है। तो और उसके साथ ही आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि पूरा जो क्या देखने को हमें मिल रहा है, ये काफ़ी बोल सकते हैं कि जो ब्रांड है एक प्रकार से वो यहाँ पर दोस्तों फेल होते देखने को मिल रहा है। अगर ऐसा न्यूज़ मान लीजिए पब्लिश हो जाता है, पब्लिश तो हुई क्या है, न्यूज़ एजेंसी में आ जाता है ये न्यूज़, ठीक है, जैसे कि पेपर में, टेलीविज़न में, सब जगह अगर ये मोबाइल ऐप पे भी आने लगता है, नोटिफिकेशन में भी आने लगता है, जब पब्लिक को पूरी तरीके से पता चलता है तो पब्लिक डेफिनेटली दोस्तों इस चीज़ को यूज़ करना बंद कर देती है। जब ये बंद होती है ना तो धीरे धीरे करके दोस्तों, एकदम से देखिए बंद होगा नहीं, है धीरे धीरे करके होगा और धीरे धीरे करके ही दोस्तों जो इसका इफेक्ट है कंपनी के फंडामेंटल कंडीशन पे देखने को मिलेगा, रेवेन्यू में देखने को मिलेगा। क्योंकि दोस्तों जाना माना एक ब्रांड हमें देखने को मिलता है और जाना माना ये शैम्पू हमें देखने को मिलता है। बेंजीन से इंसानों को कैंसर हो सकता है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एफडीए ने अपने रिकॉल नोटिफिकेशन में कहा है कि बेंजीन की कई तरह से इंसान के शरीर में जा सकती है। यह घूमने, यह दोस्तों सूंघने, मुंह के जरिए और स्किन के जरिए शरीर में जा सकती है। इससे जो कंडीशन है दोस्तों शरीर की वो और बिगड़ सकती है और इसके कारण दोस्तों जो ब्लड कैंसर है वो भी यहाँ पर हो सकता है। तो अब आप देख सकते हैं कि कंडीशन दोस्तों इस न्यूज़ के कारण हिंदुस्तान यूनिलीवर की काफ़ी ख़राब भी आगे हो सकती है, ठीक है। और भी अगर इस प्रकार की न्यूज़ देखें उसके साथ ही दोस्तों जो हमारा डोमेस्टिक ब्रोकरेज हाउस है जिसका नाम है आईसीआईसीआई सिक्योरिटी, वो लगभग अट्ठाईस सौ रुपये का दोस्तों हिंदुस्तान यूनिलीवर का टारगेट प्रोवाइड कर रहा है। और उसके साथ ही फंडामेंटल कंडीशन को अगर हम चेक भी करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर का चार्ट पैटर्न ओपन किया है पूरा मैंने, और देखिए कंपनी पाँच लाख अट्ठासी हज़ार करोड़ की देखने को मिलती है। पीई अर्निंग रेशियो साठ दशमलव सात का है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय अगर मैं बात करता हूँ चौबीस दशमलव चार परसेंट का है। रिटर्न ऑन इक्विटी अठारह दशमलव चार परसेंट का है। फेस वैल्यू एक रुपये का देखने को मिलता है। डिविडेंड यील्ड भी बहुत शानदार है। उसके साथ ही दोस्तों आप देख सकते हैं कि कंपनी जो है वो ऑलमोस्ट डेट फ्री हमें देखने को मिलती है। इसके साथ ही आप देख सकते हैं कि कंपनी एफएमसीजी सेक्टर की लीडर हमें देखने को मिलती है, है? और उसके साथ ही देखिए सेल्स की कंडीशन, सेल्स तो बहुत अच्छी तरीके से कंपनी ने मेंटेन किया क्यू ऑन क्यू बेसिस पे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, लेकिन जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, ठीक है, वो सही ढंग से कंपनी मेंटेन नहीं कर पाई। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी, क्यों? क्योंकि जिस प्रकार से कमोडिटी के प्राइस नीचे आ रहे हैं, ठीक है, उसके साथ ही जो महंगाई है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है, जिसने दोस्तों इसको पूरी तरीके से डिस्टर्ब यहाँ पर कर दिया है। और नेट प्रॉफिट भी अगर हम देखें तो नेट प्रॉफिट तो अच्छा दिख रहा है एक प्रकार से, लेकिन दोस्तों अगर कंडीशन के हिसाब से देखें, मार्केट के एक्सपर्ट जो अनुमान था उसके हिसाब से अगर देखें तो ये बहुत कम नंबर हमें देखने को मिल रहे हैं। प्रॉफिट तो दिख रहा है, ठीक है, ओके ओके वाले प्रॉफिट है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मार्केट का भी दोस्तों कुछ अनुमान होता है कि इतनी बड़ी कंपनी दोस्तों पूरे देश को कैप्चर करके रखी है, इंडस्ट्री की लीडर है, तो उससे तो हम कुछ ना कुछ नया होप रखेंगे ही कि इस डिजिट में या इस रेंज में उसका प्रॉफिट आना चाहिए। बाकी सालाना तौर पे आप देखेंगे तो कंपनी का परफॉर्मेंस देखिए 2015 में बत्तीस हज़ार करोड़ के समथिंग की सेल्स थी, आज वो लगभग दोस्तों तिरपन हज़ार करोड़ पे पहुंच चुकी है। नेट प्रॉफिट भी देखेंगे तो चार हज़ार करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट था, आज वो नौ हज़ार करोड़ के आसपास पहुंच चुका है। मतलब सीधी सीधी जो कंडीशन है कंपनी की डबल होते देखने को मिल रही है। सेल्स का ग्रोथ देखेंगे तो चौदह परसेंट है, ठीक है, इस रफ्तार से बढ़ रहा है। प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो पंद्रह परसेंट की तेज़ी से बढ़ रहा है। और उसके साथ ही दोस्तों अगर हम दोस्तों इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो बहुत तगड़ा हमें देखने को मिलता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर प्रमोटर्स अच्छा खासा स्टेक, फॉरेन इन्वेस्टर ने अपना स्टेक बढ़ाया, डोमेस्टिक ने घटाया, गवर्नमेंट ने भी स्टेक को परचेज किया। तो बहुत ही जोरदार दोस्तों हमें कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन देखने को मिलती है। अब इसका अगर टेक्निकल भी एनालिसिस करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हिंदू हिंदुस्तान यूनिलीवर का चार्ट पैटर्न ओपन किया है, एंजल वन के टर्मिनल के ऊपर आए हैं और डेली कैंडल लगाया है। अब देखिए यहाँ पर क्या दिख रहा है, यहाँ पर बढ़िया से रिजेक्शन, पच्चीस सौ रुपये का सपोर्ट और वहीं पर सपोर्ट ले रहा है। अभी इतने दिनों से कहाँ पर घूम रहा था, इतने दिनों से छब्बीस सौ रुपये के लेवल पे घूम रहा था, लेकिन वहाँ से सेलिंग प्रेशर थोड़ा कनेक्ट हुआ। क्यों? क्योंकि जो क्यू टू का नंबर था उसके कारण, और उसके साथ ही आज की डेट में देखिए क्यू टू का नंबर तो दोस्तों कब आ गया था, फ्राइडे सैटरडे में आ गया था, जो उसका इम्पैक्ट जो एक घंटे का मार्केट था, ठीक है, मंडे को, उसमें देखने को मिला। आज इस न्यूज़ का इम्पैक्ट हमें देखने को मिला Stock में, मतलब दो दिन से कंटिन्यूसली Stock में गिरावट हमें देखने को मिली, आप देख सकते हैं। और Stock ने पच्चीस सौ रुपये के सपोर्ट लेवल को क्या किया है दोस्तों, टेस्ट किया है। अगर ये लेवल होल्ड करता है तो एक अच्छी बात है, अदरवाइज ये लेवल में अगर दोस्तों गिरावट देखने को मिलती है तो कहाँ तक गिरेगा दोस्तों, अभी ऐसा कोई दिख नहीं रहा है लेवल। अगर दोस्तों उसको दूसरे लेवल पे देखेंगे, जब टूट एक बार ये लेवल ब्रेक हो जाने दीजिए, ठीक है। ये लेवल जैसे ही ब्रेक होगा ना तो हम नेक्स्ट लेवल आप लोगों को अपडेट करेंगे। बाकी ऊपर का तो छब्बीस सौ रुपये का लेवल है, नीचे का भी पच्चीस सौ का सपोर्ट है, ठीक है। तो ये रिजेक्शन ये सपोर्ट के हिसाब से दोस्तों क्या करिए, इस लेवल को नोट करके चलिए हिंदुस्तान यूनिलीवर का, ठीक है। तो ये था दोस्तों आप लोगों के लिए एक एजुकेशन के हिसाब से अपडेट हिंदुस्तान यूनिलीवर के रिलेटेड, ठीक है। तो इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि और भी इस प्रकार से वीडियो हम आप लोगों के लिए लाने वाले हैं। तो thank you दोस्तों।